जाहनवी की अपनी पसंद के लड़के से शादी करवाना चाहती थी श्री देवी, जान ये क्यों? फिल्म धड़ग से बलेवुड में डेव्यू करने वाली श्री देवी की बेटी जाहनवी का पूर इन दिनों अपना करियर बनाने में पूरी मेहनत कर रही है एक्टिंग के साथ साथ जाहनवी अपने स्टाइल को लेकर भी अकसर सुर्खियों में रहती हैं पिछले कुछ दिनों से वो अपनी अपकमिंग फिल्म गजनसक सेना को लेकर खबरों में हैं लेकिन कहा जा रहा है कि वो फिल्म रूही अक्जा, तख्त और दोस्ताना दो में भी नज़र आ सकती हैं भाई, ये तो उनका करियर है लेकिन फैंस उनकी परसनल लाइफ से जुड़ी बातें भी जानने को उच्छुक रहते हैं फैंस तो यह भी जानना चाहते हैं कि जाहनवी की शादी को लेकर क्या राय हैं फैंड्स को बता दें कि इस वक्त जाहनवी सिर्फ अपने करियर पर फोकस रखना चाहती है शादी करने का अभी उनका कोई इरादा नहीं है मगर ऐसा नहीं कि वो कभी शादी नहीं करना चाहती है उनके भी अपनी शादी को लेकर कुछ सपने हैं जिनके बारे में उन्होंने खुद एक इंटर्व्यू में बताया हाल ही में एक इंटर्व्यू में जब जाहनवी से शादी के बारे में पूछा गया तो उन्होंने ये तो नहीं बताया कि वो शादी कब करेंगी लेकिन शादी कहां होगी इसका खुलासा जरूर किया शादी की लोकेशन वर ड्रेस भी सोच चुकी है जाहनवी जाहनवी ने बताया मैं अपनी शादी बहुत बड़ी और ताम जहाम के साथ नहीं करना चाहती मैं पहले से ही जानती हूँ कि मेरी शादी तिरूपती में काफी ट्रेडिशनल अंदाज से होगी मैं काजी व्रमजरी की साड़ी पहनूंगी मेरी शादी में साथ इंडियन खाना होगा जैसे इडली, सामभर, दही चावल और खीर इसके अलावा जाहनवी ने अपने लाइफ पार्टनर को लेकर इच्छा भी जाहिर की खुद बताया कैसा पार्टनर चाहती है जाहनवी जब उनसे पूछा गया कि उन्हें कैसा पार्टनर चाहिए तो उन्होंने कहा वो जो भी करें उसमें काफी हुन्हार और पैस्टनेट होना चाहिए मैं हमेशा उससे कुछ सीखने के लिए एक्साइटेड रहूं इसके अलावा उसका सेंस ओफ यूमार भी अच्छा होना चाहिए और बेशक मुझसे बहुत प्यार करने वाला होना चाहिए खुद मेरे लिए लड़का ढूनना चाहती थी मा जाहनवी दोस्तों बता दें कि जाहनवी अपनी मा के काफी करीब थी वो ना सिर्फ उनके ड्रेसिंग टिप्स लेती थी बलकि अपनी लाइफ की छोटी छोटी बातें भी उनहीं से शेर करती थी यहां तक कि वो मा से लड़कों और अपनी फेवचर वेडिंग को लेकर बात करती थी इसी बात को जारी रखते हैं जाहनवी ने बताया उनकी मान श्री दिवी लड़कों को लेकर उनके जज्जमेंट पर कभी भरोसा नहीं करती थी क्योंकि वो किसी के भी प्यार में आसानी से पढ़ जाती हैं इसलिए मा मेरे लिए खुद लड़क का चुन्दना चाहती थी वर्क फ्रंट की बात करें तो जाहनवी जल्द ही पाइलट गुंग जनसक सैना की बायोपिक करगिल गरल में नजर आएंगी जिसका फर्स्ट लोकाल ही में रिलीज किया गया था फिल्म 13 मार्च 2020 में रिलीज होगी